रसगुल्ले और गुलाब जामुन आपने तो बहुत बार खाए हो, लेकिन आज हम बनाएंगे रस बड़ा। यह एक बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई है, इसे बनाना बहुत आसान है। ये बहुत ही सॉफ्ट और रस से भरे होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रस बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे हमने 250 ग्राम मूंग दाल लिए हैं और एक बड़ा सा बर्तन में दो गिलास पानी डालेंगे और डालकर मूंग दाल को रात भर के लिए भिगोकर छोड़ देंगे। अगर आप चाहें तो तीन से चार घंटा पहले भिगोकर और रस बड़ा बना सकते हैं। मूंग दाल रात भर में ये पूरी तरह से फूल चुकी है तो इसे हम दो से तीन पानी अच्छे से साफ कर लेंगे। मूंग दाल को हमने अच्छे से साफ कर लिए हैं। अब इसे मिक्सी के जार में डालकर चार चम्मच इसमें पानी डालेंगे। सूजी के दाने इतना बारीक पीसकर पेस्ट तैयार करेंगे। मूंग दाल को बारीक पीसकर पेस्ट तैयार कर लिए हैं तो अब इसे एक हम बड़ा सा बर्तन में निकाल लेंगे। इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच नमक डालेंगे। अब चम्मच की सहायता से मूंग दाल के पेस्ट को हम आठ से दस मिनट के लिए फेंट लेंगे। फेंटने से दाल का पेस्ट डबल हो जाता है और बहुत से ही हल्का हो जाता है। अब हमने एक बर्तन में पानी लिए हैं तो ये देखेंगे कि ये पेस्ट पानी में घुलेगा नहीं, पानी में तैरने लगेगा। तो बस हमें ऐसा ही पेस्ट चाहिए। अब हमने गैस पर रख दिए हैं कढ़ाई और इसमें 300 ग्राम हम रिफाइन ऑयल डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर गरम कर लेंगे। तेल अच्छे से गरम हो चुका है तो अब हम एक बर्तन में पानी लिए हैं और हाथ को हल्के से पानी से भिगो लेंगे। थोड़े से हम बाड़ा का पेस्ट उठाएंगे और उंगली की सहायता से चिकना करके तेल के अंदर डाल देंगे। अब एक एक करके बाड़ा को हम उठाएंगे और उंगली की सहायता से चिकना करते हुए तेल के अंदर डाल देंगे। गैस को लो टू मीडियम पर रखेंगे, हाई फ्लेम पर ना करें, नहीं तो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कांचे रह जाएंगे। तो एक तरफ से देख सकते हैं कितने अच्छे से इसका कलर आ चुका है। तो अब दूसरी तरफ हम पलट देंगे। इसे पकने में आठ से दस मिनट लगा है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब इसे एक हम बर्तन में निकाल देंगे। अब हम बाड़ा को साइड में रख देंगे और चलते हैं चाशनी बनाने के लिए। चाशनी बनाने के लिए हम एक बड़ा सा बर्तन लिए हैं और इसमें दो चम्मच देसी घी डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर गरम कर लेंगे। घी गरम हो चुका है तो दो हरी इलायची और चार साबुत लाल मिर्च को तोड़ के डाल देंगे और इसे हल्का सा भून लेंगे। हल्का से मिर्चा का कलर चेंज हो चुका है तो अब इसमें हम डाल देंगे दो कप पानी। अब इसमें हम डालेंगे दो कप से थोड़ा सा ज्यादा चीनी। धीमी आंच में चीनी को पानी में घुलने तक पकाएंगे। इसे हम चार से पाँच मिनट पकाएंगे क्योंकि हमें तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। अब चाशनी के अंदर हम बड़े को डाल देंगे और इसे ढककर 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 30 मिनट बाद आप देख सकते हैं ढक्कन को हम हटाएंगे तो कितने अच्छे रसबड़ा बनकर तैयार हुई। तो एक बार इस तरीके से आप जरूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। अगर मेरी recipe आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए recipe के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।